नमस्कार स्टेंड मैं हूँ पूजय चौदरी और स्वागत है आपका मेरे चैनल Computer Class with Extra Knowledge में तो स्टेंड आज की वीडियो में हम Computer Port को समझने वाले हैं हमारे CPU पर जो हमारी Computer से Connect होता है जिसको हम Central Processing Unit या Computer का दिमाग भी कह सकते हैं ब्रेन कहते हैं जिसको CPU पर कई सारे कई सारे टाइप के पोर्ट दिखते हैं और जब भी आपको अपने कंप्यूटर से कोई भी डिवाइस कनेक्ट करानी हो चाहे कीबोर्ड हो चाहे माऊस हो या कोई भी USB डिवाइस हो तो उसके लिए जो है वह हम CPU के पोर्ट का यूज करते हैं इस पॉर्ट से रिलेटेटिड तो चलिकाव करते हैं तो यहां पर हम अपनी फाल पर आते हैं यहां पर कंप्यूटर पोर्ट में एक फाइल बना रखी जिसके अंदर सारे टाइप के आवे पोर्ट भी दिये हैं अब चले करके समझते हैं सबसे पहले तो जिसको नहीं पता हो कि computer port क्या होता है तो यहां पर लिखा हुआ है computer ports hardware का वह हिस्सा होता है जिसके द्वारा external input तथा output devices को computer से जोड़ा जाता है याद रखिएगा जो port होते हैं वो एक तरीके से computer hardware का एक part होता है आपने देखा होगा कि CPU अगर आप front साइट देखेंगे CPU को या back side पर देखेंगे तो आपने देखा होगा कि जब भी आपको earphone connect करना होता है तो वहां पर कुछ ports दी रहते हैं जिनमें हम अपना earphone लगारा लगाते speaker connect करना हो या mouse चलाते हैं तो mouse चलाने के लिए आपको अगर आप लेप्टोप पर mouse यूज कर रहे हैं या desktop पर कर रहे हैं तो उसको आपको connect करना होता है तो यहीं सारी ports होते हैं तो external devices का मतलब है जो बाहरी devices जिनको मलग से यूज करते हैं mouse हो गया keyboard हो गया pen drive हो गया आपका तो यह सारी चीजे external devices को computer से जोड़ने के लिए जो है वह हम computer port का यूज करते हैं अब यहां पर आप इस पिक्चर के थ्रूँ यह चीज समझ सकते हो कि computer CPU पर कुछ ports दिये रहते हैं जैसे यहां पर आपको यह दिख रहे हैं इनके नाम है अगर आप CPU का back part देखेंगे अगर आप CPU में यह चीजे देखेंगे तो आपको यह पर के नीचे picture भी आ रहे होगी जिसके तुरूँ आप समझ सकते हो कि किस चीज के लिए है जैसे PS2 port है यह mouse के लिए यहां पर एक एक करके समझते हैं सबसे पहले दिया गया है power connector port power connector port क्या होता है जैसे यहां पर देखो आप picture भी देख सकते हो power connector port जो है उसका काम होता है कि जब भी आप CPU पर जैसे CPU के back side अगर आपने देखोगा कि आपको यह इस type की cable आपको connect करनी होती है तो जब भी आपक आपके CPU में जो है वो power connection पहुंचता है अगर आप वहां पर एक एवल नहीं लगाते हैं तो आपका system on नहीं होगा क्योंकि जब तक उसके अंदर power ही नहीं पहुंचेगा तो वो on कैसे होगा तो यह power connector हमारा होता है power connector port भी आप इसको कह सकते हो अपने CPU पर अगर आपके पास किया है image में हमें इसके लावा यहाँ पड़ भी सकते हैं उसमें लिखा हुआ है इस port का यूज पुराने mouse, modem और printer को CPU से connect करने के लिए किया जाता है इस port से एक समय में एक bit data transfer किया जा सकता है याद रखेगा serial port जो था वो जालतार आपको पुराने CPU पर मिलता था serial port जो है वो अब आपको देखने को नहीं मिलता है तो यह पुराने type का port था और इसमें जो है आप mouse, modem और printer को जो है वो connect कर सकते थे और यह एक बार में यह एक bit data transfer कर सकता था बट अभी यह use नहीं होता है अब आपको यह नहीं मिलेगा अपनी CPU पर यह देखने को नहीं मिल जासे इस पिक्चर में आपको देख रहे है ना यह याद रखेगा यह आपने laptop पर भी देखा होगा आपको प्रेटोफ होगा तो आपने laptop पर भी पोर्ट देखा होगा और आपके आपके CPU है तो CPU में अगर आप उसका back part देखेंगे तो back part में आपको इस type का इस port दिखाई और यह भी पूछ सकते हैं कि इसमें कितने pin होते हैं तो 13 pin जो होते हैं वह उपर साइड होते हैं और 12 pin जो है वह नीचे कर सकते हो उसके बाद next हमारा है USB port तो USB port बहुत जादा अभी चल रहा है USB port का सबसे जादा यूज अभी हो रहा है क्योंकि जतनी भी devices हैं आपकी वह सा charger मिलता है उसके साथ जो आपको केवल मिलती है वह भी हमारी USB port को connect कर सकते हैं उसके इलाबा आपका pen drive है यह सारी चीजें जो है USB port के ही अंदर आते हो अभी जो हमारे CPU और हमारा जो laptop होता है laptop आप CPU कह सकते हो उसमें आपको यही वाला port सबस्यादा यूज होता है इसमें चल उसके बाद यहां पर दिया गया है हमारा PS2 port PS2 का मतलब पहले क्या है पूरा full form जान लीजिए PS2 का मतलब होता है personal system port इस port का प्रियोग पुराने computer में mouse और keyboard को connect करने के लिए किया जाता है या दखिएगा अगर आपके पास CPU है अगर आप CPU को back side देखेंगे तो उसमें आपक के keywords में आपको जाद तर मिलता था बढ़ता है keyword और green होता है mouse के लिए next है हमारा VGA VGA for video graphics array इसका काम होता है इस port का प्रियोग monitor तर प्रोजेक्टर को CPU से connect करने के लिए किया जाता है बहुत important है जो VGA port होता है यह आपके CPU से आपके monitor तक जो भी आपको दिख रहा होता है जो सारा कुछ है जो यह VGA port के थ्रू ही हो रहा है आपके monitor पर आपको VGA port connect करनी होती है और आपके CPU पर वही cable आपको connect करनी होती है तो यह हमारी क्या है यह हमारी VGA यान की video graphics array यह भी आपको CPU पर इस type का देखने को मिल जाएगा अगर आप इसमें connect नहीं करेंगे इस cable को जब आ port is not connected तो यह हमारी VGA port होती है इनकी video graphics array उसके बाद यहाँ पर है Ethernet Ethernet port जिसको RJ45 port भी कहते हैं इस port का प्रियोग CPU से LAN यान की local area network को connect करने के लिए किया जाता है ताकि internet को चलाया जा सके आपने CPU पर अपने laptop पर कई बार देखा होगा यह वाला भी port इस type का मना रहता है यह द आपके CPU पर जो है वो इस type का एक आपको port मिलता है जिसको Ethernet port कहते हैं या RJ45 port भी कह सकते हैं नेक्स्ट हमारा एक गेंपोर्ट गेंपोर्ट नाम से समझ में आ गया होगा गेंपोर्ट का मतलब है गेंपोर्ट का काम होता है कि जब भी आपको अपने computer पे गेंपैड या joystick वगरे device को connect करना हो उसके लिए हम यहां पे गेंपोर्ट का यूज करते हैं जिसमें यह आपको हैं उसके बाद यहां पे दिया गया है HDMI HDMI क्या है HDMI port क्या है HDMI का नाम पहले तो है High Definition Multimedia Interface यानि कि थोड़ा बहुत नाम से समझ में आ गया इसका काम है इस port का use computer में किसी digital television projector को connect करने के लिए कि लिए जाता है तो यह हमारी HDMI port होता है देखिए उसके नीचे लिखा भी हुआ यहां पर DVI है DVI for Digital Visual Interface इस port का प्रयोग high-end video graphics card को flat panel LCD monitor से connect करने के लिए किया जाता है तो DVI अगर आपके पास port है आपकी CPU पर आप DVI port का use करने करना चाते हैं तो DVI port तब use होता है जब हम किसी LCD monitor या कोई video graphics card को जो है जब हम उसके साथ connect करना चाहें तो उसके लिए हम DVI port का यूज़े करते हैं next है next और last है firewire port firewire port क्या है इस port का प्रयोग camcorder और video device को computer से connect करने के लिए किया जाता है याद रखेगा अगर आप firewire port यूज़े होता हैं तो इस port का used camcorder और वीडियो डिवाइस को computer से connect करने के लिए किया जाता है तो यह सारे हमारे port थे computer use कर रहे हैं या आप laptop use कर रहे हैं तो उन पर आपको यही port इस तरीके से मिलते हैं प्लस एकदाम में भी आपको यह question बहुत जादा पूछ आते हैं तो यह सारे हमने computer port के बारे में समझा computer port होते क्या हैं उनको समझा कि अगर कभी आपको connect करना हो आपको आपने नहीं कभी connect किया हो तो आप इसके थ्रू जो है आसानी से connect कर सकते हैं समझ सकते हैं कौन सा port हो किस port में हमें इस cable को जो है वो connect करनी है तो यह सारे हमारी port थे तो next video में हम कुछ और topics के बारे में मात करेंगी